हेलो एवरीवन तो गाइस आज हम घर पे बेसन बनाने वाले हैं। कैन यू बिलीव इट और जिसको बनाना इतना सिंपल है, बहुत ज़्यादा सिंपल है। और जो ये बन के इसका रिज़ल्ट आता है वो अनबिलीवेबल है। इसका जो टेक्सचर है, इसकी जो स्मेल है और इससे जो आप recipe बनाते हैं, खासकर बेसन के लड्डू, जो कि हम अपनी आगे आने वाली वीडियोस में बनाने वाले हैं। तो अगर आपको बेसन के लड्डू पसंद हैं तो इस वीडियो को देख के अपना बेसन घर पे ही तैयार कीजिए। अगर सोचिए, बेसन इतना खूबसूरत है, इतना ज़बरदस्त है तो लड्डू उसके क्या ज़बरदस्त बनेंगे, उनका टेस्ट ही बहुत जानदार होने वाला है। तो अगर आपको ऐसी और भी वीडियोस देखनी है तो उसके लिए आपको क्या करना है, वीडियो के नीचे इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाना है और फिर इस घंटी को दबाना ये बिल्कुल फ्री है। इससे क्या होगा, जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँगी तो आपके पास तुरंत एक मैसेज आ जाएगा। अगर ये सब्सक्राइब का बटन लाल नहीं आ रहा है तो इसका मतलब है कि आप पहले ही बटन दबा के सब्सक्राइब कर चुके हैं, दोबारा बटन दबाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये ली है मैंने चने की दाल और आपको ये बड़ी आसानी से मार्केट में मिल जाएगी, इससे हम बेसन बनाएंगे। तो ये मैंने एक कढ़ाई ले ली है और उसमें जो मैंने हाफ़ के जी जो दाल ली है, यानी कि आधा किलो दाल ले ली है, और मैंने गैस को ऑन कर दिया है मीडियम फ्लेम पे, यानी कि मध्यम आंच कर दी है मैंने, और इसको लगातार चलाते हुए हम भून लेंगे। हम इसको क्यों भून रहे हैं, इसका कारण ये है क्योंकि हमें इसे क्रिस्पी करना है, यानी कि इसको कुरकुरा करना है, जिससे कि हम मिक्सी में इसे पीसें तो बड़े आसानी से ये पिस जाए। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, जब मार हमारे घर में कोई मसाला होता है वो थोड़ा पसीज जाता है, सॉफ्ट सा हो जाता है, तो घर में क्या किया जाता है, उसको धूप में रख के सुखाया जाता है, जिससे कि वो अच्छे से हो जाए, क्रिस्पी हो जाए और हम उसे आसानी से पीस सकें। तो अगर आप चाहें तो आप इस दाल को भी धूप में चार पाँच घंटे रख सकते हैं, उससे भी क्रिस्पी हो जाती है। बट आजकल धूप कहाँ नसीब होती है गाइस, अपनी छत ही नहीं होती है, ना ज़मीन अपनी होती है ना छत अपनी होती है, तो धूप तो मिलती ही नहीं है, इसलिए आप ये मेथड कीजिए। तो अब हम इसको एक प्लेट में या फिर किसी कपड़े के ऊपर फैला लेंगे, पंखे के सामने रख देंगे, जिससे कि ये अच्छे से ठंडी हो जाए। तो आपको क्या करना है, जैसे ये ठंडी हो जाती है तो एक दाना लेना है अपने हाथ में और उसे मुंह से, दांतों से थोड़ा सा तोड़ के देखना है कि वो टूट रहा है क्या, अच्छे से क्रिस्पी हो गया है क्या, यानी कुरकुरा है या नहीं है। तो जैसे ये ठंडी हो जाती है और आपको फील हो रहा है कुरकुरी है, तो हमारी दाल बिल्कुल रेडी है और आप इसे पीसने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो अब हम इसको एक जार में डाल लेंगे और जार में जो हमें दाल डालनी है वो थोड़ी थोड़ी करके ही पीसनी है, ध्यान रखिएगा। ये मत सोचिए कि फटाफट यार काम कर लेते हैं, अब थोड़ी थोड़ी दाल करके कौन पीसेगा, बट मैं बता रही हूँ, अगर आपने क्या किया कि सोचा कि यार आधी आधी करके पीस लेते हैं तो महाभारत हो जाएगा और ना तो आपकी दाल पीसने वाली है और मिक्सी अलग से फूक जाएगी और फिर आपको बस पूछिए मत, सरदर्द हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, जो दाल मैंने आधी किलो ली है, मैंने उसके चार हिस्सों में डिवाइड कर लिया है और चार बार मैं उसे थोड़ा थोड़ा करके पीसूँगी। और जब आप इसे पीसें तो आपको क्या करना है, जब इसका ढक्कन बंद करके आप पीसें तो आप तीन सेकंड के लिए चलाइए मिक्सी को, फिर बंद कर दीजिए, तीन सेकंड के लिए चलाइए, बंद कर दीजिए, जब तक कि एक पाउडर नहीं बन जाता है।
जब ये पाउडर बन जाए उस टाइम पे आप क्या कर सकते हैं, दस सेकंड के लिए चलाइए और बंद कर लीजिए। तो टोटल दो या तीन मिनट में ये पिस के रेडी हो जाता है। कोई बड़ा हार्ड वर्क नहीं है इसमें, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, तो इतने टेंशन की बात नहीं है। तो देखिए गाइस, हमारा बहुत ही अच्छा सा बेसन तैयार हो गया, आप देख सकते हैं। आपको इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ, क्योंकि मैं ये लड्डुओं के लिए बना रही हूँ तो मैं इसको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीस रही हूँ, हल्का सा दरदरा रखेंगे इसे और बहुत ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट्स हैं इसके, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ध्यान आपको सिर्फ ये रखना है, एक तो आपकी दाल गर्म नहीं होनी चाहिए पीसते हुए, दूसरी चीज़ जब आप दाल को जार में डालें तो थोड़ी-थोड़ी दाल एक बार में पीसें, वरना क्या होगा, एक तो आपकी दाल पीसेगी नहीं और क्या होगा कि जो मोटर होगा मिक्सी का उसके ऊपर एक लोड आ जाएगा, उससे वो गर्म हो जाएगा और हो सकता है कि वो फूक भी जाए। तो इसीलिए जब आप दाल डालें तो जो मैंने आपको बात बताई है कि तीन-तीन सेकंड करके उसको चलाइए और फिर बंद करिए। जब वो हल्का पाउडर होने लगे, पाउडर की फॉर्म में आए, तो आप थोड़ा सा उसको ज़्यादा भी चला सकते हैं दस बीस सेकंड के लिए। तो यही है इसकी टिप और इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही सिंपल है इसको बनाना। तो देखिए गाइस, मैंने सारा बेसन पीस लिया है और इसका रिज़ल्ट आपके सामने है, कितना अनबिलीवेबल रिज़ल्ट है, कितना ब्यूटीफुल हमारा बेसन लग रहा है। तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि हम बेसन के लड्डू बनाने वाले हैं इससे, वो भी घर के बेसन से। Can you believe it? Yes, you have to believe it, क्योंकि अभी हम बनाने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपको मज़ा आ जाएगा उन्हें खा के। तो एंजॉय कीजिए, ट्राई कीजिएगा ये recipe. Till then take care, enjoy and bye bye.